हेलो अब्रिवन जय हिंद आज 17 नवंबर और आज की सू वीडियो में हम 17 नवंबर से बनने वाले करंट अफर के सभी important questions को डिसकस करेंगे रिवजन कर लेते हैं कल हमने पढ़ा था कि रिसेंटली आइसलेंड में तीवर भूकंप के बाद emergency की घोशना की गई है रिसेंटली ग्रामेड विकास मंत्राले के द्वारा नई चेतना 2.0 अभियान ये चलाया गया है ICC Hall of Film में शामिल होने वाली पहली भारती महिला क्रिकेटर बनी है डाइना एल्डुजी Mount Everest के पास 21,500 फिट की उचाई से स्काइडाइव करने वाली पहली महिला वनी है शीतल महाजन रिसेंटली बिली जीन किंग कप 2023 का जीता है कनाडा ने बिली जीन किंग कप जो की महिलाओं के टनिस से रिलेटेड है एशे और प्रशांत के लिए World Organization for Animal Health शेत्री आयोक का जो 33 सम्मेलन रहा ये भारत में ही दिली में आयजित किया गया सहारा समूह के जो संस्थापक थे सुब्रत राय इनका रिसेंटली ने धन हुआ इसराइल पैलेस्टाइन विवाद में रिसेंटली अपने देश भारत ने युनाइटेड नीशन्स में इसराइल के खिलाफ मतदान कर दिया है समान नागरिक संगीता अपनाने वाला पहला राज जुत्रा खंड बना जबकि जार खंड ने 15 नवंबर को अपना इस्थापना दिवस मनाया है तो इस अभी कोश्चन्स हम लोगों ने कल पढ़ लिये थे चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल भारत और किस देश की बीच में सैयुक्त सैन्नेब भ्यास जिसका नाम है मित्रशक्ती 2023 इसका आयोजित किया जा रहा है तो रिसेंटली भारत और श्री लंका की बीच में सैक्त सैन्नेब भ्यास मित्रशक्ती इसकी शिरुवात हो चुकी है कल से यानिकि 16 नवंबर से इसकी शिरुवात की गई है और ये 29 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा आयोजिन हो का रहा है भारत में ही पुणे महरास्ट्र में इसका आयोजिन किया जा रहा है और भारत का प्रतिनेधित्व इसमें मुख्य रूप से मराठा लाइट इन्फरेक्टीर रेजिमेंट के सैनिकों के द्वारा है जोकी ये किया जा रहा है ठीक है? तो अब यदि हम बात करें श्री लंका की भारत का पडोसी है ये गल्फ ओफ मननार और पाक की खाड़ी की माध्यम से भारत से सेपरेट होता है इसकी कमर्शिल क्यापटल कोलंबो है एक्जेक्यूटी क्यापटल ये हो जाएगी जै वर्धने पूरम गोटे अभी आपको मालूम होना चाहिए कि रिसेंटली जो हमारी वित्त मंत्री है निर्मला सीतरमन जी इन्होंने इसी श्री लंका में RBI के ब्रांच का उदगाटन किया है इसके अलावा यदि आप रिलेट करें तो इस साल का मैं यहां लिख देती हूँ ताकि इस पश्ट रूप से आपको दिखाई दे रेखे इस साल का जो एशिया कप रहा था एशिया कप 2023 ये मैं पुर्शो के एशिया कप की बात कर रही हूँ जो कि श्री लंका और पाकिस्तान दोनों नहीं होस्ट किया था तो इसका जो फाइनल खेला गया था न कोलंबो में इसका विजेता भारत रहा था भारत ने किसे हराय था भारत श्री लंका को हरा करके विजेता बना था ठीक है? इसके लावा आप क्या relate कर सकते हैं? अभी तो World Cup से श्री लंका बाहर हो चुका है आप ये relate कर सकते हैं कि भारत की पहली अंतराश्टी cruise service ये भारत और श्री लंका की बीच में ही शुरू होने जा रही है options के थुरू हम कुछ अन्य exercise relate करेंगे जो कि भारत की अन्य countries के साथ होती है एक तो देखिए युद्ध अभ्यास है, वज्र प्रहार है, कोप इंडिया है, संगम है, टाइगर ट्रम्प है और इसके लावा भारत अमेरिका की बीच में पहली बार तरकस अभ्यास का आयोजन किया गया तो यहां से अमेरिका के साथ ये 6 अभ्यास आपको याद रखना है, तरकस को important mark करिएगा क्योंकि ये पहली बार आयोजन हुआ है फ्रांस के साथ भारत की जो exercise है, इसमें एक आप relate करें, तो शक्ती है, वरुण है और गरुण है पहली बार भारत फ्रांस की बीच में फ्रिंजेक्स exercise का आयोजन किया गया था ब्रिटेन के साथ भारत की होने वाली exercise में आप relate कर सकते हैं, कोंकर और अजय, warrior तो एक प्रशन से आप देखिए कितनी सारी exercise हमने relate कर ली है, option के थ्रूप, आगे चलते हैं, इंडिया परोब कारें लिश्ट जारी की गई है, 2023 की इसमें, नमबर बन दानवीर, ये बने हैं शिवनादार, शिवनादार जो की SCL के co-founder है, हिंदुस्तान computer limited के यनि की 2023 में, सबसे जादा दान इनहीं के द्वारा किया गया है, 2042 करोर का हर दिन यदि हम देखें, तो 5.6 करोर रुपीज इनके द्वारा दान किये गये हैं, सिक्षा कला और संस्क्रती के शित्र में, अजीम प्रेम जीम, ये विपरो के संस्थापक हैं, गौतम अडानी क जिसने की कड़ाई कल पोर्ट का धिकरहन किया है, कड़ाई कल पोर्ट जो की कहा है आपकी पुदूचेरी में, रतन टाटा जी से आप ये रेलेट कर सकते हैं, इन्हें order of Australia से सम्मानित किया गया है, लिजंड order of Australia, इससे सम्मानित किये गये हैं, ठीक है रतन टाटा जी का न तो रिसेंटली विराट कोहली अभी जो सेमी फाइनल हुआ था भारत और न्यूजिलेंड के बीच में इसमें अपना पचास्वा सतक लगाया है किसने विराट कोहली ने 15 नवंबर को मुंबई के वान खेड़े स्टेडियम में इसका एजन किया गया जिसमें की भारत विजित सचिन तेंदुलकर के नाम 452 पारियों में 49 सेंचुरी थी विराट कोहली में 279 पारियों में 50 सेंचुरी लगा दी और विराट कोहली एक ही फारमेट में 50 सतक लगाने वाले दूसरे खिलाड़ी बन गए पहले सचिन तेंदूलATA थे टेविड वॉर्णर औस्ट्रिलिया से बिलॉंग करते हैं सबसे अधिक IPL खेलने वाले विदेशी कप्तान की यदि मैं बात करूँ तो ये डेविड वार्नर है रोहित शर्मा सरवाधिक सिक्सर का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है अभी वर्ल्ड कप में नए ना रिकॉर्ड बन भी रहें ग्लेन मैक्सवेल ये ऑस्ट्रिलिया से बिलॉंग करते हैं मातर चालिस बॉल में इन्होंने सेंचरी लगाई थी और इस साल के विश्व कप में डबल सेंचरी लगाने का भी रिकॉर्ड इनके नाम है अफगानिस्तान के खिलाफ आगे चलते हैं ICC One Day इनके जो वर्ल्ड कप चल रहा है तो One Day में सबसे जादा चार बार या पांच या इससे अधिक विकट लेने वाले जो गेंद बाज हैं ये कौन बने हैं तो ये बन गया हैं मुहमत शमी इस समय फॉर्म में भी आप लगों को दिखाई दे रहे हैं हाला कि अभी जो समी फाइनल हुआ इसमें इन्होंने साथ विकट लिये थी न्यूजिलेंड के खिलाफ में तो ये नई उपलब्धी मुहमत शमी के नाम आप लिखिए इसके अलावा इस साल का जो परपल कैप था IPL में ये भी मुहमत शमी नहीं जीता है जस प्रीद गुम इसके स्थापना की गई थी दुबई यूई में हैटक्वाटर है ग्रेग बार के लिए अध्धक्ष है आगे चलते हैं भारती रेलवे के वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट पहल अब तक कितने स्टेशनों पर लागू है तो ये एक हजार 37 स्टेशनों पर चालू है ये पहल स्थानी लोगों को सोदेशी उत्पात बेचने के लिए वसेश्ट रूप से डिजाइन किया गया है ये जो योजना है नैशनल इंस्टिट्यूट ओफ डिजाइन एहम्दाबाद के द्वारा डिजाइन की गई है पाइलट प्रोजेक्ट ये पिछले साल मार्च के महने में शुरू किया गया था यदि मैं बात करूँ भारती रेलवे की तो रेल मंत्री अभी कौन है वरतमान में ये हो जाएंगे अस्वनी वैशनौ ये तो हमारे रेल मंत्री हैं लेकिन आपको ये भी याद रखना है कि रेलवे बोर्ड के तिहास में मतलब की 1905 में जब से रेलव बोर्ड के तिहास में अभी तक कोई भी महिला ध्यक्ष नहीं रही थी जो कि अभी हाली में जया वर्मा सिन्हा लगभग दो महिने पहले इनकी नियुक्ति की गई है ठीक है जया वर्मा सिन्हा इनका नाम आप याद रखेंगे राष्ट्रे प्रेस दिवस कब मनाया गया तो ये रिसेंटली मनाया गया है 16 नवंबर को दरसल 1956 में भारत में प्रेस की स्वतंतरता की रक्षा के लिए एक प्रेस परिसत बनाने के लिए पहले प्रेस आयो की उज़ना बनाए गयी थी तो 4 जुलाई 1906 अट को भारती प्रे करी है इंपोर्टन मार्क करिए इसे इस साल का जो प्रेस फ्रेडम इंडेक्स रिलीज किया गया है 180 देसों में भारत को 161 स्थान मिला है टॉप पर फिर से इसमें माफ की जगा आइसलेंड नहीं होगा नौर्वे होगा यहां पर मिस्टेक हो गई है प्रेस फ्रेडम इंड दिवस आपका 13 नवंबर को मनाय गया है नैशनल चिल्रन डे यह मनाय जाता है 14 ओफ नवंबर को और 12 नवंबर को आपका नीमूनिया दिवस मनाय गया जो कि मैंने मस कर दिया था यहां से आप याद रख लिजे जंजाती गौरा दिवस मैं बता चुकि हुए बिरसा मुंड पश्चम मंगाल के आदिवासी इलाकों में बिरसा मुंडा को भगवान की तरह पूजा जाता है बाके के डेज हम डिसकस कर चुके हैं आगे चलते हैं हाली में बीका नेरवाला की नाम से मशुहूर किस वेक्ति का निधन हुआ है रिसेंटली केदार नाथ अग्रवाल इनक अमेरिका, न्यूजिलेंड, सिंगापूर, नेपाल, यूई, सहित कई देशों में हैं ये भी आप याद रखें राके जुन-जुन वाला का नम आप शेर मार्केट से रिलेट करें शेर मार्केट का बिग बुल इन्हें कहा जाता था जिनका निधन हुआ सहारा इंडिया के संस्थापक का निधन हुआ, कली हमने इनका डिस्कुशन किया था, सुब्रत राय, बिंदेशवर पाठक, तो सुलभ इंटरनेशनल के ये संस्थापक रहे सुलब इंटरनेशनल इनका भी डिसकुशन हलाकि कई बार हम कर चुके हैं इन्हें के प्रयासों से 19 नवंबर को नेशनल सॉरी, World Toilet Day के रूप में मनाया जाता है अगला प्रश्न है उत्राखंड में रंजना दिसाई कमीटी का सम्मन्ध किस्से है तो देखिए कल की क्लास में हमने डिसकुशन किया था कि उत्राखंड जो है ये UCC यानि कि Uniform Civil Code लागू करने वाला पहला राज्य बना था तो समान नागरिक संगीता होगा इसका अंसर इससे मैं थोड़ा सा मोडिफाई कर दूँगी तो रंजना दिसाई कमीटी का संबंध इसी से हो जाएगा Retired Judge है रंजना दिसाई इन्होंने उत्राखंडे के लिए समान नागरिक संगीता के लिए ड्राफ्ट तैयार किया है इसलिए ये चर्चे में है हलाकि समीतियों की बात किही जा रही है पुछ समीतियों जिसे आप ट्रिक से याद रख सकती है ट्रिक है Bags Bags का क्या मतलब हुआ B for बलवंत राए महता समीति B के बाद है A A से आपका होगा अशोक राए महता समीति G G से होगा आपका जीवी के राए समीति जीवी के राव समीति और S से आपका हो जाएगा सिंगवी समीति ये सभी समीतियां है जो कि आपके एक्जाम का पार्ट बनती है नाबाड बैंके की जो इस्थापना है न ये शिव रमन समीति के सफारिस पर की गई थी GST GST लाने के सफारिस भारत में जो GST 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया है विजय केलकर समीति के सफारिस पर ये आप याद रखें पूसा 2090 निम्लकित में से किस फसल की किस्म है तो ये चावल के फसल की किस्म है जो कि चर्चे में है रिसेंटली IARI येनिकी इंडियन अगरी कल्चर रिसर्च इंस्टेट्यूट के किसानों के ने धान की एक नई किस्म तयार की है जिसे नाम दिया गया है पूसा 2090 इस किस्म की खासियत ये है कि ये पूसा 44 की तुलना में जादा जल्दी पक करके तयार हो जाती है ठीक है अगला प्रश्ण 11 और 12 प्रश्ण में ने वन नाइनर में एड किया है किस देश के पूर्व क्रिकेटर मुथाया मुरली धरन की बायो पिक 800 रिलीज हुई है तो ये श्री लंका के पूर्व क्रिकेटर 19 वे कलाकार पुरिसकार से सम्मानित किया गया है अपोली नारिस विसूजा को स्टाटिक जी के में प्रेवेंशन किया है कि मौलिक अधिकार ने लंबित ये प्रसरन के द्वारा किये जा सकते हैं भारती सम्मिधान में जो मौलिक कर्तव वे है सोवेत संग्रसिया से लिया गया है कॉंग्रेस के पहले अधिवेशन के अधिक्षिता व्यमयुष शंद्र बेनर जी ने की लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना स्याम कृष्ण वर्मा ने सरकारिया आयोक का गठन 1983 में किया गया 1929 में कॉंग्रेस के लाहोर अधिवेशन के अधिक्षिता जब वाहरलाल नहरू ने की भारती राश्टी कॉंग्रेस के स्थापना 1885 में हुई सत्य में वजयते यनि की सत्य की ही विजय होती है ये मुंड को अपनिशत से लिया गया है आप याद रखें और कॉंग्रेस की पहली महिरा धिक्ष एनी बेसेंट थी अभिनाव भारत के संस्थापक वीडी सावर कर है ठीक है? चलिए मैंने कल आप से पूछा था United Nation World Tourism Organization के द्वारे किस गाउं को सर्वस रिष्ट पर एटन गाउं चुना गया है गुजरात का धोरड गाउं है कौन से राज्ज सरकार है जो की गायों की जनगर्ना कराने जा रही है आंसर आप इसका comment box में बताएं आप मुझे personally mail कर सकते हैं मेरी mail ID पर, Instagram पर follow कर सकते हैं मेरे telegram channel से जुड़ सकते हैं डेली की quiz और PDF के लिए फिर हम मिलेंगे next video में Thank you so much